दोस्तों आज हम Soul Land की न्यू एपिसोड 248 की ट्रेलर को डिटेल में एक्स्प्लेंग करने वाले हैं, इस वज़े से आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, वैसे दोस्तों टैंग्शन और 15 टन के दर्मियान फाइट सिर्फ एक ही एपिसोड में खत्म होने वाला था, लेकिन पता नहीं स्टूडियो वालों ने इस एपिसोड को दो पार्ट में बाटा हुआ है, इसलिए आपको आने वाली एपिसोड में उतना ज्यादा फाइट देखने को नहीं मिलेगा, हमारा एपिसोड स्टॉर्ट होते ही हम सबसे पहले देखते हैं टैंग्शन को, जो क 15 टन एंट के सामने खड़ा होता है, और उसी की साथ ही कहता है, मैंने आज से पहले इतनी बड़ी एंट एंपरर को कभी नहीं देखा है, और इनकी साइच को देखकर मुझे ऐसा लग रहा है, कि यह सारे 100,000 एंट के सोल बिष्ट है, इसलिए मुझे साफधानी से काम लेना होगा, क्योंकि यह मुझसे कई गुना ताकतवर हो सकते हैं, जिसके साथ ही हम देखते हैं, वो सारे 15 टन एंट्स टैंशन की ओर अटेक करने के लिए आगे बढ़ते हैं, यह देखकर टैंशन तुरंथ ही अपनी ब्लू सिल्वर डॉमिन को रिलीज कर देता है, जिसकी वज फिर से टैंशन को ही खीचने लगते हैं, यह देखकर टैंशन पूरी तरह से शोक हो जाता है, और उसी की साथ ही कहता है, अकीर यह कैसे पॉसिबल हो सकता है, इवन की मेरी खुद का वजन ज्यादा नहीं है, लेकिन मेरी सी गौर ट्राइडन्ट की वजन एक लाख आठ हज जिन बारी है, मगर फिर भी यह एंट्स एंपरर इतनी भारी वस्तू को खीच रहे है, सच में 15 टन एंट्स के पावर बहुत ही ज्यादा है, और साथ ही यह सभी काफी ज्यादा टेरिफाइंग है, वही दूसरी तरफ एंट्स एंपरर भी हैरान होते हैं, क्योंकि उन्हें लगा कि वो एक पहारों को खीच रहे हैं, इसके बाद वो सभी मिलकर अपना सबसे ज्यादा पावर फुल अटेक का इस्तिमाल करते हैं, जिसे वहाँ पर एक बहुत बड़ा धमाका होता है, जिसकी साथ ही हम देखते हैं इस धमाके के कारण बड़े बड़े पत्थर और प बच जाता है, ये देखकर एंट्स एंपरर दोबारा से टांशन पर अटेक करने के लिए आगे बढ़ते हैं, वही इसी समय टांशन एक प्लान बनाता है, जिसकी साथ ही टांशन स्पीड से फ्लाइंग करते हुए एक गिरने वाली बड़ी सी पत्थर के उपर चला जाता है जैसे ही एंट्स एंपरर टांशन के करीब आते हैं, उसी की साथ ही टांशन अपनी सी गौट ट्राइडेंट को उस पत्थर के अंदर घुसा देता है, और साथ ही जल्दी से अपनी लेफ्ट आम सोल बोन की ग्रविटी कंट्रोल को यूज करता है, इस से उस ट्राइडेंट का वजन और ज्यादा बढ़ जाता है, वही इस बड़ी सी पत्थर की नीचे आकर सभी एंट्स एंपरर फंस जाते हैं, ये देखकर टांशन को लगने लगता है कि वो हमारे गए होंगे, लेकिन तभी एंट्स एंपरर जमीन को खोदते हुए उपर आने लगते हैं, ये दे इसरी तरफ Ants Emperor दोबारा से टांशन पर अटेक करने के बारे में प्लानिंग करने लगते हैं. इसके बाद दो Ants Emperor टांशन के उपर आगे से अटेक करने के लिए आगे बढ़ते हैं. वही तीसरा Ants Emperor टांशन के पीछे से अटेक करने के लिए आगे बढ़ता है. वैसे टांशन को इनकी प्लानिंग के बारे में नहीं पता था, इसलिए वो सामने आने वाली दो एंट्स एंपरर को ही रोकने की कोशिश करता है, लेकिन तीसरा एंट एंपरर टांग्शन के पीछे से प्रकट होकर उस पर अटैक कर देता है, ये देखकर टांग्शन तुरंथ ही अपनी स्पाइडर लांज के पावर कई गुना जादा बढ़ चुकी है, और ये एविल्यूशन होकर गौड लेवल के स्पाइडर बन चुके हैं, और इसी के साथ ही हम देखते हैं, एट स्पाइडर लांज के अटैक के अंदर 15 टन एंट पूरी तरह से फंस जाता है, और उससे ब आंट एंपरस दोबारा से उठकर टैंशन पर बहुत ही पावर्फुल अटैक करते हैं, लेकिन इनकी अटैक को टैंशन होल नहीं कर पाता, जिससे वो नीचे गिर जाता है, और इसकी अगले सीन में हम देखते हैं, जैसे ही टैंशन नीचे गिरता है, उसी के साथ ही हम करते हैं वैसे मुझे इस जगह को देख कर ऐसा लगता है कि यह एंट एंपरस का नई एबिलिटी है जिसका इस्तेमाल करते हुए वो एक अलगी दुनिया को क्रिकेट किया है मगर उसी के साथ ही हम देखते हैं टैंशन इस अटैक का सामना नहीं कर पाता जिससे वो काफी हद गायल हो जाता है इवन की उनकी सी गौड ट्राइड एंट भी नीचे गिर जाता है और उसी के साथ ही टैंशन को लगने लगता है कि वो इनका मुकाबला नहीं कर सकता तभी टैंशन डिसाइड कर लेता है कि वो अपनी हैमर का यूज करते हुए इन एंट एंपरस हराने के लिए अपने सबसे ज्यादा पावफुल टैक्नीक का इस्तेमाल करेगा तभी हम इसकी अगले सीन में देखते हैं टैंशन अपने सबसे ज्यादा पावफुल टैक्नीक का इस्तेमाल करने लगता है वैसे यह टैक्नीक दग्रेट सुमेरू हैमर था इनका यूज करते हुए एंट एंपरस को बहुत ही आसानी से मार देगा और उसकी सोल रिंग को भी आसानी से अब्जॉब कर लेगा और इतना कहते ही आज का हमारे ट्रेलर यही पर कंप्लीट हो जाता है यदि अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हूँ तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिना